बिहार के नवादा से बड़ी ही अजीबो गरीब मामला सामने आया जहां नवादा के भगत सिंग चौराहे पर एक लड़की अपने माता पिता के साथ मार्केट आई थी लेकिन उसने अचानक अपने होने वाले पती को देख लिया और 20 सड़क पे शुरू हुआ हाई बोल्टेज ड्रामा भीड़ पर्टा देख लड़के ने कई बार भागने की कोशिश भी की लेकिन लड़की ने उसे दोड़ा कर पकड़ लिया और बोलने लगी मेरी शादी करवाओ लड़के की परजनों की माने तो तीन महीने पहले इस यूवक से बेटी की शादी तैक कर दी गई थी दहेज में एक बाइक और पचास अजार रुपए कैस भी दे दिये गए थे जब शादी का समय नजदीक आने लगा तो लड़के ने कुछ दिन बाद शादी करने की बात कई इसके बाद लड़के वाले शादी को टालते रहे शादी नहीं करने के लिए यूवक कई महीनों से भागा भागा फिर रहा था जिसके बाद जब बजार में लड़के को देखा तो उसको पकड़ कर शादी करने की चित करने लगी कई बार लड़का लड़की से हांद छुड़ा कर भागने की कोशिस करता रहा लेकिन लड़की और उसके परिजनों ने युवक को खदेर कर पकड़ लिया युवक जिले के रो थाना छेतर महाकार गाउं का रहने वाला है और लड़की थाना छेतर की महुली की रहने वाली है घंटो चले इस ड्रामे की सूचना जब पुलिस को लगी तो सडक पर युवा जोड़े का तमाशा देख पुलिस ने इस मामले में दखल दिया और दोनों पक्ष को महिला थाने ले आई फिर दोनों के घर वालों को समझाया गया दोनों परिवार की सहमती के साथ युवा जोड़े की शादी महिला थाना से सटे मंदिर पर करवा दी गई